हमने मांग की है कि आप जल्वी जल्वी लोगपाल का गठन करिए अब प्रक्रिया ये है कि एक शिकायत हम किसको करें भारती जग्ता पार्टी ने लोगपाल के लिए बहुत बड़े पैमाने पर अन्हाजारे जी की नित्वत में आंदुलन किया था लेकिन आज तक लोगपाल का गठन नहीं हो पाए और हमें उम्मीद भी नहीं है क्योंकि नरेन मोदी जी के मुख्यमंती थे गुजराद के बारा साल के उनके कारेकाल में लोग आयुक्त गुजराद का गठन नहीं हुआ उसी प्रकार से अब लोगबाल का पांच साल हो गए जबकि गानून बन चुका है चार साल में लोगबाल का घ ठंडे हुआ अब शिकायत किसके पास की जाएगा? जी लोगबाल का अंदुलन की तो अब आभिषिता इसलिए नहीं क्योंकि गानून बन चुका उसकी उनकी न्युक्ति के लिए अंदोलन करना चाहिए तो मैं उसमें सैमत होगा एक तरफ जहां ये धर्म और धार्मिक होने की बात करते हैं वहीं वारा नसी में लगभग सौ से ज़्यादा मंदिर पुराणिक मंदिर पुराणिक समय के मंदिर तोड़े जा रहे हैं वहां के साध्यू संथ विरोध करना जैद गुरु शंक्राचारे जी सुरुबानंजी के जो प्रतम शिष्य है स्वामी अभी बुक्तिश्वरानंजी पंद्रा दिन तक उन्होंने भूखरताई की इसकी विरोध में एक भारती जनता पार्टी का नेका ह या प्रतिरिदी राज सर्कार का या केंग सर्कार का उसे मिलने तक नहीं गया एक तरम जहां इन्होंने राम मंदिर के बारे में पूरे देश में आंदुलन किया वहीं बारा नसीत इनके संसा सबस्सित मानिय नरेंग बोदीजी स्वाइं है वहां पर मंदिर तोड़ दे पर किसी खुकुरियत राज दे है कि धर्वित के लिए केवल राजगेती का एक मांध्यम है आस्ता का प्रश्ट नहीं मैं हिंदू हूं लेकिन रस्स को मैं हिंदू संगत्र नहीं मानता इसलिए नहीं मानता पहली बात तो रस्स रेजिस्टर्ट संस्था ही नहीं है तो वो संस्था को की रेजिस्टर्ट नहीं है उस संस्था को हम इस देश के बहु संक्यर धर्म का पालिब करने वागों का प्रतिदी क्यों मानें राहूर नाती नहीं कहा था कि उनकी आलोचना संग और भाजपा की आलोचना से मुझे देश की संस्क्रति और धर्म को समझने का अवसर मिला इसमें कई उरुद्वास नहीं है मैंने भी जन्मी कहा है मैंने यही कहा है कि कोई भी धर्म आतक वाज का समर्थक नहीं हो सकता कोई भी धर्म हिंसा का समर्थक नहीं हो सकता प्रेम और सभाव से ही हर धर्म चलने के लिए कहता है मुझपर बार बार ये आरोक लगाए जाता है कि मैंने हिंदू आतंकवात कहा है मैंने कभी हिंदू आतंकवात नहीं का मैंने संक्वी आतंकवात जरूर कहा कोई धर्म का पालब करने वाला रेक्ति हिंसा नफरत को ख़दाने का नास्ता नहीं दिखाता जिस पकार से पाकिस्तान में तालिबान में वहां के समस्कृति को दूशित किया है जिसकी वज़े से पाकिस्तान में धार्मिक उन्माद पहलाने वाले संगतन आज पनप्र हैं वो देश के लिए खत्रा है उसी प्रकार से यदी नहीं रोका गया तो यहां धार्मिक उन्माद धनाने वाले जितने ही संगतन हैं वो इस देश में भी इस प्रकार की कत्रितियों को प्रशह देगे मुख्यमंत्री जी आज जो मराथा एजिटेशन धनकड़ एजिटेशन का सामना कर रहे हैं उसके लिए उक्स्वाइब जिन्मेदार है उन्होंने खुद ने भाजपा के नेता के रूप में आश्वासन दिया था कि मैं एक महिने में सब कर दूँगा तो अब मराथा लोगों में और धनकड़ लोगों में उनके प्रती नाराजी होना सौभाविक है लेकिन अगर मुख्यमंत्र जी विठोबा के प्रती समर्पिक है तो उन्हें जाना चाहिए था क्योंकि यह परंपरा है कि प्रदेश का मुख्यमंत्री और एक साधारण यंति वारकरी इसका क्या अलॉट्मेंट से देखाला जाता है वो अशारी एकादेशी को अभिशेक करते हैं उसमें उन्हें शामिल होना चाहिए था कोई मंत्री नहीं था भाजबा कोई मंत्री नहीं था कि डरते हैं क्यों है यह वो वेसी जो है वो जिस प्रकार से बीजेट की धर्मान्द हिंदू धर्म की राजनिती कर रहे हैं धर्मानता फैला कर राजनिती कर रहे हैं नफरत फैला रहे हैं उसी प्रकार से वह सी मुसल्मानों में धर्मानता ये नफरत फैलानिवानी दाजिती कर रहे हैं ये दोनों एक सिर्टे के दो पहलू है देखिए 2019 का चुनाव विचारधारा के आधार के लड़ा जाएगा व्यक्ति के आधार के नहीं लड़ा जाएगा मोदी हमारे लिए कोई महत्पूर नहीं है जिस विचारधारा के पृतरिधी के रूप में मोदी ने सरकार बनाई है वो विचारधारा संध की विचारधारा है जो की देश में नफरत और हिंसा को आगे बढ़ा कर इस देश में उन्होंने समाजों के बीच में खाई परता की मैं आपको बताता हूँ कि पार्लिमेंटी डिमॉक्रिसी में कोई विएक्ती चुनाव नहीं लड़ता है विचारधारा कनाव लड़ती है तो आज देश को तै करना है कि देश महात्मा गांदी पड़े के वाला लैरूंग की विचारधारा से यह देश आगे बढ़ेगा या हेट के बाद की गोलवल कर जी उसाबर कर जी के विचारधारा से आगे बढ़ेगा इस पर अगला चुनाव निर्भर करेगा